The fight यानी कि लड़ाई। Ranji had been less than a month in Rajpur. Ranji को राजपुर में रहते हुए एक महीने से भी कम का समय हुआ था। When he discovered the pool in the forest, जब उसने जंगल में एक तालाब को खोजा। The pool was cool, clean and inviting. वो तालाब बड़ा ही ठंडा, साफ सुथरा और आकर्षक था। It was a hot day. उस दिन बहुत गर्मी थी। He plunged into it for a swim. उसने उस पानी में तैरने के लिए छलांग लगा दी। He enjoyed a lot. और उसने वहाँ बहुत मज़े किए। The next day he came again to the forest pool. अगले दिन वो फिर से उसी जंगल वाले तालाब की ओर आया। While he lay there, he noticed another boy looking at him in a hostile manner. जब वो वहाँ उस तालाब में लेटा हुआ था तो उसने नोटिस किया कि एक दूसरा लड़का उसकी ओर देख रहा है बड़े ही शत्रुतापूर्ण तरीके से। The other boy was Suraj. दूसरे वाले लड़के का नाम सूरज था। Older, taller and stronger than Ranji. और जो दूसरा लड़का सूरज था वो रणजी से उम्र में भी बड़ा था, लंबाई में भी बड़ा था और उससे ज़्यादा ताकतवर भी था। He said that it was his pool. उसने कहा कि ये उसका तालाब है। But Ranji refused to run away. लेकिन रणजी ने वहाँ से जाने से मना कर दिया। He threw a challenge to his adversary. उसने अपने विरोधी की तरफ एक चैलेंज रखा, एक चुनौती रखी। Suraj slapped Ranji on the face. Suraj ने रणजी के चेहरे पर एक थप्पड़ मारा। For answer Ranji hit a hard blow on Suraj face. और उसके जवाब में रणजी ने भी सूरज के चेहरे पर बड़ी तेज़ी से एक मुक्का मारा। And then they were at each other's throats. और फिर उसके बाद उन दोनों ने एक दूसरे का गला ही पकड़ लिया। Their fight continued for a long time. उनकी लड़ाई बहुत देर तक जारी रही। It was a violent fight. ये लड़ाई अब हिंसात्मक हो चली थी। The fight continued even in the water. और ये लड़ाई पानी के अंदर भी जारी रही।
But there was no result of the fight. लेकिन उस लड़ाई का कोई नतीजा नहीं निकला। Because neither of the two boys was ready to give in. क्योंकि दोनों लड़कों में से कोई भी हार मानने को तैयार ही नहीं था। सो सूरज सेड, इसलिए सूरज ने कहा, We will continue the fight tomorrow. हम कल फिर लड़ाई जारी रखेंगे। Ranji promised to come. रणजी ने भी आने का वादा किया। एंड सेड, और कहा, I will be ready for you. मैं तैयार रहूँगा तुमसे लड़ने के लिए। He had got cuts on his face, legs and arms. Ranji के तो चेहरे, टांगों और बाजुओं पर खरोंच के निशान भी आ गए थे। The next day Ranji felt weak and not at all eager for a fight. अगले दिन रणजी खुद को कमज़ोर महसूस करता है और वो किसी भी तरह से ये भी नहीं चाहता था कि दोबारा से लड़ाई हो। But he could not refuse the challenge. लेकिन वो अपने ही चैलेंज को नकार नहीं सकता था। So he went to the pool. इसलिए वो तालाब की ओर गया। He found the other boy waiting for him at the other bank of the pool. वहाँ जाकर वो देखता है कि जो दूसरा लड़का सूरज है वो तालाब के दूसरे किनारे पर उसी का इंतज़ार कर रहा होता है। Ranji jumped into the water. Ranji पानी में यानी कि उस तालाब में कूद पड़ता है। And swam across the pool like a fish. और तैरते हुए तालाब के दूसरे किनारे पर जाकर निकलता है, मानो कोई मछली तैर रही हो। The other boy was astonished to see Ranji's skill. दूसरा वाला लड़का यानी कि सूरज रणजी के इस तैराकी वाले हुनर को देखकर बड़ा ही हैरान हुआ। He wanted Ranji to teach him the skill of under water swimming. वो चाहता था कि रणजी उसे सिखाए कि पानी के अंदर रहकर कैसे तैरा जाता है। They decided not to fight any more. उन दोनों ने आपसी समझ के साथ ये निर्णय लिया कि अब और ज़्यादा लड़ाई नहीं होगी। They became friends. और वो दोनों मित्र बन गए। इस कहानी में ये संदेश दिया गया है कि हर समस्या का समाधान लड़ाई करना ही नहीं होता है। कभी-कभी आपसी समझ के साथ कुछ फैसले शांति से भी किए जाने चाहिए।